मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, प्रीवियस सेशन में हमने कुछ क्वेश्चंस देखे थे फ्रॉम CSAT एग्जामिनेशन 2022 जो number system पे बेस्ड है। इस सेशन में भी will be doing some other questions which came in CSAT 2022 based on number system topic. तो number system तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिस पे करंट ईयर्स में लगातार मल्टीपल क्वेश्चंस हर ईयर में आ रहे हैं। सो इस टॉपिक को अच्छे से समझना, इसके क्वेश्चंस का टाइप समझना और कैसे हम अप्रोच करेंगे क्वेश्चंस को, इनको समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो सेशन में एंड तक बने रहना, सारे के सारे क्वेश्चंस को देखना और कहीं भी कोई डाउट आता है तो कमेंट में जरूर मेंशन करना। And if you not already connected with me, you can message me on Telegram at A D I T Y A K T. First question लेते हैं आज के सेशन का, क्वेश्चन नंबर वन। सवाल कह रहा है, मान लीजिए कि P एक दो अंकों की संख्या है और Q उन्हीं अंकों को विपरीत क्रम में लिखने से बनने वाली संख्या है। Let P be a two digit number and Q be the number consisting of same digits written in reverse order. And then if it is given that P into Q is equal to 2430, then what is the difference between P and Q? फिर यदि ये दिया हुआ है कि P into Q हमारा 2430 है तो P और Q के बीच का अंतर क्या होगा। सबसे पहले वीडियो को पॉज करके खुद से इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करो, अटेम्प्ट करो, इसके बाद में सॉल्यूशन चेकआउट करो। क्वेश्चन ये कह रहा है P हमारी एक नंबर है, दो अंकों से बनने वाली कोई संख्या है, लेट्स से अगर दो अंक हमारे वन और फोर है फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, और Q क्या है, उन्हीं अंकों को हमने रिवर्स ऑर्डर में लिख दिया, यानी कि Q हमारा 41 होगा इस केस में। हालांकि P 14 नहीं है, P कोई और नंबर है, बट जो भी सीक्वेंस है हमारा, लेट से P अगर हमारा A इंटू बी है, A इंटू बी तो नहीं, A B है, अगर संख्या हमारी A B है तो Q हमारा B A होगा संख्या। क्या ये बात समझ पा रहे हो? और साथ में पता है क्योंकि B का यूनिट डिजिट है तो इसका प्लेस वैल्यू वन है और A का प्लेस वैल्यू टेन है, तो बेसिकली P हमारी संख्या क्या है, ten into A plus B, और Q हमारी संख्या हो जाएगी ten into B plus A। और क्वेश्चन में हमें P इंटू Q गिवन है तो हम लिख सकते हैं जो कि बराबर है टू फोर थ्री जीरो के, तो P हमारा टेन ए प्लस बी यानी कि ten A plus B into ten B plus A, this is equal to two four three zero. अब अगर मल्टीप्लाई कर दोगे सारे वैल्यूज को तो ten ten A into ten B आ जाएगा hundred A B plus ten A into A आ जाएगा ten A square plus B into ten B is ten B square plus A B which will be equal to hundred A B plus A B is one zero one A B और plus ten times A square plus B square, और ये पूरा बराबर है टू फोर थ्री जीरो के। ठीक है, अब हमें ए इंटू बी की वैल्यू नहीं पता है, A square plus B square की वैल्यू नहीं पता है, तो वैल्यूज हमें अटेम्प्ट करनी पड़ेगी। बट करेक्ट अप्रोच क्या होगा अटेम्प्ट करने का, तुम इस नंबर को ध्यान से देखो, जो नंबर है हमारा इसको ऑब्जर्व करो। ये पोर्शन हमारा ये तो टेन का मल्टीपल है, यानी कि ये संख्या जो भी आएगी ten into A square plus B square की वैल्यू कुछ भी क्यों ना हो, बट लास्ट में जीरो आएगा, ये तो समझ पा रहे हो। अब इसमें हम एक नंबर ऐड कर रहे हैं वन जीरो वन ए बी, और पूरा जो हमारा सम है वो भी टू फोर थ्री जीरो यानी कि दस का मल्टीपल आ रहा है, टेन का मल्टीपल आ रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि वन जीरो वन ए बी हमारा this should also be a multiple of ten.
ये भी तो 10 का मल्टीपल होना चाहिए। क्या ये बात समझ पा रहे हो? यानी कि ए इंटू बी हमारा या तो 10 होगा या 20 होगा। और अगर इतनी सी बात समझ में आ गई तो ये क्वेश्चन काफी हद तक खत्म हो गया। ठीक है, तो पहला केस हुआ जब हमारा ए इंटू बी को 10 मानोगे, अगर ए इंटू बी 10 है तो 101 ए बी क्या हो जाएगा, that will be 101 A B will be 1010, 10 times हो जाएगा। और in that case 10 into A square plus B square क्या बचेगा, 10 into A square plus B square हो जाएगा, 2430 में से सब्ट्रैक्ट करोगे 1010 तो बच जाने वाला है हमारा 1420। तो यहाँ से A square plus B square आ गया 142। तो क्या दो नेचुरल numbers के स्क्वायर्स का सम 142 हो सकता है, क्या ये पॉसिबल है? 81 अगर एक नंबर लोगे तो दूसरा तुम्हारा 61 होना चाहिए, जो कि परफेक्ट स्क्वायर होता नहीं है, यानी कि ऐसा कोई भी केस पॉसिबल बनेगा नहीं। 64 ले लोगे तो दूसरा नंबर तुम्हारा क्या होना चाहिए, फिर 78 होना चाहिए, अगेन not possible. ठीक है, तो यानी कि कोई भी केस पॉसिबल नहीं है ये वाला, तो A B equal to ten तो नहीं होगा, और अगर ऐसा नहीं होगा तो फिर श्योर है कि A B must be equal to twenty, और अगर A into B equal to twenty है तो one zero one A B क्या आ जाएगा, that will be equal to two zero two zero, और फिर यहाँ से सब्ट्रैक्ट करके तुम्हारा आ जाएगा ten times A square plus B square, that will be equal to four hundred and ten, यानी कि A square plus B square तुम्हारा 41 होना चाहिए। क्या ये पॉसिबल है? अगर हमारा बी स्क्वायर 25 हो जाए और 16, 25 plus 16, yes this is possible. ठीक है, और कोई कॉम्बिनेशन पॉसिबल नहीं है, यानी कि एक नंबर तुम्हारा 5 होगा और एक 4 होगा। क्या ये बात समझ पा रहे हो? एक नंबर 5 होगा और एक 4 होगा, यानी कि 5 और 4 दो numbers होंगे, डिफरेंस उनका आ जाएगा 1। बट यहाँ पे पी और क्यू के बीच का डिफरेंस पूछ रहा है, तो पी अगर हमारा 54 है, क्यू हो जाएगा 45, तो डिफरेंस हमारा आ जाएगा 9 का, ऑप्शन डी आंसर हो जाएगा। बट ये इस क्वेश्चन को करने का एक बहुत ही लंबा तरीका है और बहुत ही बेकार तरीका है। एग्जाम में हम इस क्वेश्चन को अगर इस तरह से करेंगे तब तो फिर हो चुका, ठीक है, फिर तो हम कर चुके सवाल एग्जाम में। बेटर अप्रोच क्या होगा किसी भी ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने का, उसको समझते हैं। ठीक है, इस तरह से हम बिल्कुल भी एग्जाम में इस क्वेश्चन को सॉल्व नहीं करेंगे। क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि P इंटू क्यू हमारा 2430 है और P में जो डिजिट्स हमने लिखी है उन्हीं को रिवर्स करके हमने Q बनाया है। ठीक है, अब 2430 हमारा 10 का मल्टीपल है, मल्टीपल ऑफ 10 है, है कि नहीं? तो पहली संख्या अगर हमारी मान लो 12 है, एक एग्जाम्पल के लिए समझो, तो रिवर्स करके 21 बनेगा, या पहली संख्या अगर 17 है रिवर्स करके 71 बनेगा, है कि नहीं? अगर तुम 12 को 21 से मल्टीप्लाई करोगे तो 2 इंटू वन मल्टीप्लाई होगा, यानी कि दो डिजिट्स आपस में मल्टीप्लाई होंगी, तो यूनिट डिजिट हमारा क्या आ जाएगा, 2 आ जाएगा। 7 को 17 को 71 से मल्टीप्लाई करोगे, यूनिट डिजिट क्या आएगा, 7 इंटू वन यानी कि 7 आएगा यूनिट डिजिट। बट हमारा जो इस क्वेश्चन में यूनिट डिजिट आ रहा है मल्टीप्लाई करने पे वो आ रहा है 0। तो 0 सिर्फ कब आ सकता है, जब हमारा एक नंबर 5 हो, एक डिजिट 5 हो नंबर में, दो डिजिट जो है नंबर में, Two-digit number है हमारा पी, तो टू डिजिट्स में से एक 5 हो और दूसरी डिजिट कोई इवन नंबर हो, या तो 5 इंटू टू हो, या तो 5 इंटू फोर हो, या तो 5 इंटू सिक्स हो, या 5 इंटू एट हो।
या फिर फाइव इंटू जीरो भी हो सकता है, लेकिन फाइव इंटू जीरो अगर होगा तो उल्टा करने पे दो डिजिट का नंबर हमारा बनने वाला नहीं है। तो क्या ये बात समझ पा रहे हो? क्योंकि जैसे ही तुम्हें ये बात समझ में आ गई तो अब तुम्हें ज़्यादा कुछ करना नहीं है। एक डिजिट तो फिक्स हो गई अपनी फाइव और दूसरी टू फोर सिक्स एट में से कोई एक होगी। अब अगर तुम्हारा नंबर हमारा लेट अस से पी हमारा फिफ्टी फोर फिफ्टी टू है तो फिर क्यू हो क्या होगा, ट्वेंटी फाइव होगा। फिफ्टी टू इंटू ट्वेंटी फाइव को मल्टीप्लाई करोगे तो क्या बनेगा, डेफिनेटली टू फोर थ्री जीरो तो नहीं बन रहा है। ये वन थाउजेंड से वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के बीच में कोई वैल्यू आएगा पर टू फोर थ्री जीरो तो नहीं बनेगा। अगर हमने पी को ले लिया फिफ्टी फोर तो क्यू हो जाएगा फोर्टी फाइव और तब फिफ्टी फोर इंटू फोर्टी फाइव क्या आएगा, ये नंबर हमारा टू फोर थ्री जीरो ही आएगा क्योंकि उसके आसपास की वैल्यू आ रही है। ठीक है, अगला तो फिफ्टी सिक्स इंटू सिक्सटी फाइव लोगे वो और भी बड़ा नंबर आएगा और यही नंबर क्लियरली हमारा टू फोर थ्री जीरो बनने वाला है। ठीक है, चाहो तो देख लो, फिफ्टी फोर इंटू फिफ्टी करोगे कितना आएगा, टू सेवन डबल जीरो, और फिफ्टी फोर इंटू फाइव करोगे माइनस टू सेवेंटी आएगा, तो that will be two four three zero. तो yes, fifty four into forty five is two four three zero. तो ये नंबर हमारा मैच कर रहा है, यानी कि एक नंबर फिफ्टी फोर है, एक फोर्टी फाइव है। ऑर्डर डिफरेंट हो सकता है कि पी हमारा फोर्टी फाइव हो, क्यू फिफ्टी फोर हो, तो ये भी पॉसिबल हो सकता है। अगर क्वेश्चन पूछा नंबर ऑफ केसेस कितने बनेंगे तो दो केसेस बनते, एक केस हमारा बनता जहाँ पे कि पी हमारा फिफ्टी फोर है, क्यू फोर्टी फाइव है, और एक केस में पी फोर्टी फाइव होगा और क्यू फिफ्टी फोर होगा। बट क्वेश्चन में डिफरेंस पूछा है, डिफरेंस तो नाइन ही होगा दोनों केसेस में, ऑप्शन डी आंसर आ जाएगा। तो ये तरीका हमारा शॉर्टर है और ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग बेस्ड है। हम इस तरह से ही इस क्वेश्चन को एग्जाम में सॉल्व करेंगे। क्या ये बात क्लियर है? ठीक है, अगले क्वेश्चन पे मूव ऑन करते हैं। Next question, consider the following statements in respect of two natural numbers p and q such that p एक प्राइम नंबर है और q एक composite number है। दो प्राकृतिक संख्याएं हैं p और q जिनके संबंध में निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है। P एक अभाज्य संख्या है, अभाज्य यानी कि उसके दो फैक्टर्स हैं, सिर्फ दो ही फैक्टर्स होंगे, दो ही गुणनखंड होंगे, एक वो संख्या खुद और एक संख्या एक। Q एक composite number है, भाज्य संख्या है। ठीक है, इसके बाद में स्टेटमेंट गिवन हमें पता लगाना है which of the above statements are correct, इनमें से कौन से कथन हमारे सही होंगे। पहला स्टेटमेंट कह रहा है कि P into Q can be an odd number. Important बात क्या है, ये ये नहीं कह रहा है कि जरूर होगा, ये कह रहा है कैन बी, संभावना की बात कर रहा है, पॉसिबिलिटी की बात कर रहा है, ये ध्यान देना है। ठीक है, ऑप्शन हालांकि ऐसे हैं कि कंफ्यूज नहीं हो गए, बट स्टिल ये ये समझना है कि यहाँ पे कैन बी की बात कर रहा है, मस्ट बी नहीं कह रहा है। अगर मस्ट बी कहता तो जरूर होना चाहिए था, बट यहाँ पे तुम्हें ये चेक करना है कि क्या पॉसिबल है, क्या क्या ऑड नंबर हो सकता है क्या। इसका ये मतलब हुआ कि इवन नंबर भी हो सकता है। ठीक है, क्योंकि अगर हमारा लेटेस्ट से पी एक प्राइम नंबर है, पी हमारा प्राइम नंबर क्या है, टू भी हो सकता है, थ्री भी हो सकता है, फाइव, सेवन, इलेवन, कोई भी प्राइम नंबर हो सकता है, कितना ही बड़ा से बड़ा। और क्यू एक composite number है, अब composite number हमारा इवन भी हो सकता है, ऑड भी हो सकता है। और अगर p इंटू क्यू को हमें ऑड बनाना है, अगर p इंटू क्यू को ऑड बनाना है तो ये सिर्फ और सिर्फ तभी बनेगा ऑड जबकि हमारा p भी ऑड हो, p भी एक विषम संख्या हो और q भी एक विषम संख्या हो। जब दोनों विषम संख्याएं होंगी तभी हमारा ऑड बनेगा, यानी कि q odd हो। composite number ऑड हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं। नाइन एक composite number है और विषम संख्या है, ठीक है। फिफ्टीन एक composite number है, विषम संख्या है, तो बिल्कुल पॉसिबल है। और प्राइम numbers तो मोस्टली ऑड ही होते हैं, टू के अलावा सारे के सारे प्राइम numbers ऑड होते हैं, तो बिल्कुल ये पॉसिबल है। पहला स्टेटमेंट पॉसिबल है, फर्स्ट तो करेक्ट है, यानी कि जहां पे भी फर्स्ट इंक्लूडेड नहीं है ऑप्शन बी वो आंसर नहीं होगा, क्योंकि फर्स्ट हमारा पार्ट ऑफ द आंसर जरूर होगा। सेकंड कह रहा है Q by P can be a prime number. Again can भी है, जरूरी नहीं है, बट हो सकता है क्या? तो Q by P क्या प्राइम नंबर हमारा बन सकता है? P एक प्राइम नंबर है, Q एक composite number है। ऐसे समझो, मान लो कि हमने P को इक्वल टू कोई भी वैल्यू ले सकते हैं, कि P की वैल्यू हमने ले ली थ्री और Q को ले लिया फिफ्टीन। अब अगर फिफ्टीन में से थ्री डिवाइड करोगे तो आएगा फाइव, जो अगेन एक प्राइम नंबर है, तो यानी कि Q by P एक प्राइम नंबर हो सकता है। बेसिकली अगर Q हमारा P मल्टीप्लाइड बाई कोई और प्राइम नंबर है, P इंटू पी वन ले लिया हमने, तो Q by P क्या आ जाएगा, P1 आ जाएगा, और P1 फिर एक प्राइम नंबर हो जाएगा। तो डेफिनेटली ये पॉसिबल है, होना हमेशा जरूरी नहीं है, क्योंकि मान लो कि हमारा P Q हम 18 लेते और P three लेते, ठीक है, तो उस केस में Q by P हमारा क्या आएगा, सिक्स आएगा। या फिर हम P को थ्री लें और Q को टेन लें, तो Q by P integer भी नहीं आएगा, ये टेन बाई थ्री आएगा। तो इसका इंटीजर होना भी जरूरी नहीं है, बट ये एक प्राइम नंबर हो सकता है, can be a prime number. Integer होना भी जरूरी नहीं है, ये बात भी समझनी है कि अगर स्टेटमेंट में लिखा होता कि Q by P must be an integer तो ये गलत स्टेटमेंट होता, ठीक है। Q by P हमारा एक फ्रैक्शन भी हो सकता है, भिन्न भी हो सकती है, लेकिन हाँ प्राइम नंबर भी होना पॉसिबल है। तो सेकंड स्टेटमेंट भी हमारा बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। अच्छा सवाल है समझने के लिए, क्योंकि समझोगे नहीं जब तक तब फंसोगे ऐसे सवालों में, इसका कोई फॉर्मूला तो है नहीं। थर्ड क्वेश्चन कह रहा है, थर्ड स्टेटमेंट कह रहा है P plus Q can be a prime number, यानी कि P प्लस Q एक अभाज्य संख्या हो सकती है। क्या ऐसा पॉसिबल है? मान लो हमने फिर से एग्जाम्पल लो, लेट us से हमने लिया P is equal to three. अगर एग्जाम्पल से नहीं बनता है तो दूसरा एग्जाम्पल लोगे, हमें इसके फेवर का एग्जाम्पल चाहिए, क्योंकि कैन भी कह रहा है, मस्ट भी नहीं कह रहा है, ठीक है। तो P इक्वल टू थ्री ले लिया, अगर Q is equal to four ले लोगे तो P प्लस Q सेवन आ जाएगा, तो यस सेवन एक प्राइम नंबर है, तो P प्लस Q भी एक प्राइम नंबर हो सकता है, ठीक है। तो ये भी संभव है, हमेशा होगा ऐसा जरूरी नहीं है, बट संभव जरूर है, और नहीं भी हो सकता है, ठीक है। अगर लिखता कि won't be a prime number या can not be a prime number या पॉसिबल नहीं है प्राइम नंबर होना या वगैरह वगैरह, तो प्राइम नंबर भी हो सकता है और प्राइम नंबर नहीं भी हो सकता है, दोनों चीज़ें पॉसिबल हैं एक साथ में, ठीक है। तो अगर लिखा होता can not be a prime number तो गलत स्टेटमेंट होता वो, क्योंकि it can be a prime number, ठीक है। तो तीनों स्टेटमेंट हमारे करेक्ट है, ऑप्शन डी आंसर आ जाएगा, one two and three all of them are correct. क्या ये बात समझ पा रहे हो, अप्रिशिएट कर पा रहे हो? ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है if fifteen into fourteen into thirteen और टिल मल्टीप्लाई कर रहे हो वन तक, और इसको बराबर लिखा है three to the power m into n के, पंद्रह चौदह तेरह बारह ग्यारह से लेके एक तक हमने गुणा किया और फिर इसको बराबर लिखा है तीन की घात m इंटू एन के। क्वेश्चन कह रहा है where m and n are positive integers, तो what is the maximum value of m, maximum value of m क्या होगी? M और एन धनात्मक पूर्णांक है तो m का अधिकतम मान क्या होगा?
अब हम 15 से लेके 1 तक की सारी की सारी संख्याओं को लिख रहे हैं और उनको गुणा कर रहे हैं और फिर देख रहे हैं 3 की पावर m इंटू एन, और m की हमें मैक्सिमम पावर चाहिए, ठीक है, यानी कि 3 की घात मैक्सिमम कितनी हो सकती है। अब कौन कौन से numbers हमारे इनमें आने वाले हैं, एक से लेकर 15 तक सारी की सारी संख्याओं में, सारे numbers में which are the numbers which are multiple of 3। ठीक है, कितने मल्टीपल आने वाले हैं भाई? 15 मल्टीपल है, 12 है मल्टीपल, 9 है मल्टीपल, 6 है मल्टीपल और 3 है मल्टीपल। बेसिकली ये नंबर हमारा 15 factorial है और क्वेश्चन कह रहा है 15 factorial में ती, तीन की घात मैक्सिमम कितनी आएगी, 3 की मैक्सिमम पावर कितनी हो सकती है। यही क्वेश्चन है, बस लिखने का लैंग्वेज का तरीका अलग है, ठीक है। तो 15 हमारा मल्टीपल है, 12 है, 9 है, 6 है, 3 है। बट ध्यान देने वाली बात यह है 15 हमारा क्या है, 5 इंटू थ्री, यानी 3 की पावर 1 आ रही है इसमें। 12 हमारा है 4 इंटू थ्री, अगेन 3 की पावर 1 आ रही है। 9 3 का स्क्वायर है, यानी 3 की पावर 2 आ रही है इसमें। 6 3 इंटू टू है, 3 की पावर 1 और 3 3 इंटू वन है, यानी 3 की पावर 1। 3 की कितनी पावर्स हो गई, 1 2 plus 2 4 5 6, total 3 to the power 6 हो रहा है इसमें। तो this number is 3 to the power 6 into n. तो मैक्सिमम पावर कितनी है, मैक्सिमम वैल्यू ऑफ एन कितनी है, एम कितनी है, that is 6। Option B answer आएगा, ठीक है। ये तो होगी जनरल बात, बट ऐसा क्वेश्चन दोबारा कभी आए तो कैसे अटेम्प्ट करोगे? अगर बड़ा पावर दिया होता, लेट से 15 की बजाय 50 दिया होता, तब क्या करते? तब क्या ऐसे काउंट करने बैठते? बिल्कुल भी ऐसे काउंट नहीं करते। हम क्या करेंगे कि अगर हमें कभी भी ऐसा गिवन है, लेट से हमें क्वेश्चन पूछता 50 factorial is equal to 3 की पावर एम इंटू एन और मैक्सिमम वैल्यू ऑफ एम पूछ रहा है, मैक्सिमम वैल्यू एफ एम क्या होगा? तो ऐसे केसेस में हम क्या करेंगे, हमें पता लगाना है 50 factorial में 3 की कितनी पावर आने वाली है, ये क्वेश्चन है। तो 50 तक हम देखेंगे 3 के कितने मल्टीपल आने हैं। तरीका क्या है, 50 को तुम डिवाइड करोगे 3 से और जो इंटीजर वैल्यू आएगी, यानी जितनी बार तुम्हारा जाएगा, जो क्वोशेंट आएगा, बट ऐसे समझो जो इंटीजर वैल्यू आएगी, 50 को तो 3 से डिवाइड किया, कितनी बार जाएगा, 16 टाइम्स जाएगा, 16 थ्री ज़ा 48, ठीक है, तो 16 टाइम्स जाएगा, यानी कि 16 ऐसे मल्टीपल्स होंगे जो कि 3 के मल्टीपल होंगे। अब तुमने 3 की जो एक पावर है वो तो सारे काउंट कर लिया, लेकिन कई numbers ऐसे होंगे जहाँ पे 3 की पावर 2 आ रही होगी, तो उनको कैसे काउंट करोगे? तो उसके लिए क्या करोगे, 50 को डिवाइड करोगे 3 के स्क्वायर से, यानी कि 9 से डिवाइड करोगे, ठीक है, 9 से डिवाइड करोगे। और अब देखोगे अब, अब कितने numbers आने वाले हैं। हमने क्या लिया, इंटीग्रल पार्ट लिया, यानी जितनी बार जा रहा है 9 से जाएगा 5 टाइम्स, 9 फाइव ज़ा 45, तो यानी कि 5 ऐसे numbers होंगे जो कि हमारे 9 के मल्टीपल होंगे। भाई 9 होगा, 18 होगा, 27 होगा, 36 होगा, 45 होगा, ठीक है। इसके बाद में आप देखोगे कितने ऐसे numbers हैं जो 3 की पावर 3 से डिवाइड होंगे, यानी कि 50 बाई 27 करोगे, ये सिर्फ एक बार ही जाएगा, एक बार ही जाएगा, यानी कि एक ही ऐसा नंबर है 27 जो कि 3 की पावर 3 से मल्टीपल होगा। तो 16 प्लस 5 प्लस 1 टोटल हमारी पावर आ जाएगी 16 प्लस 6 22, यानी 3 टू पावर 22 हमारा मैक्सिमम पावर होगा 3 का। क्या ये बात समझ में आती है? ठीक है, क्या ये बात क्लियर होती है? यहीं पे ये क्वेश्चन पूछता हमसे। इसी बात को करने का एक और तरीका समझ लेते हैं आसानी से कि 50 बाई 3 किया तुमने, आ गया तुम्हारा क्या 16 आया। अब 16 को डायरेक्टली 3 से डिवाइड कर दो, ठीक है, 16 को 3 से डिवाइड करोगे 5, 5 बार ही जाएगा, 5 टाइम्स जाएगा, 5 आ गया। अब 5 को 3 से डिवाइड कर दो।
सिर्फ एक बार जाएगा। तो यहाँ से स्ट्रेट अवे तुम्हारा आसानी से आंसर आ गया, दैट इज 22। एक और एग्जाम्पल लेते हैं इसका। लेट अस से हमारा क्वेश्चन होता कि 80 factorial है और 2 की मैक्सिमम पावर कितनी आने वाली है, ठीक है, 2 की मैक्सिमम पावर कितनी आने वाली है। Again maximum value of m पूछ रहा है, क्या होगी, ठीक है। तो क्या करोगे, 80 को डिवाइड करोगे 2 से, कितनी बार जाएगा, 40 बार जाएगा, 40 टाइम्स जाएगा। अब 40 को डिवाइड करोगे 2 से, ठीक है, बार बार 80 बाई 4, 80 बाई 8 नहीं लिखेंगे, डायरेक्टली अब 40 को डिवाइड करते हैं 2 से, 20 आएगा, 20 को डिवाइड करो 2 से 10 आएगा, 10 को डिवाइड करो 2 से 5 आएगा, 5 को डिवाइड करो 2 से 2 आएगा, और 2 को डिवाइड करो 2 से 1 आएगा। 1 आने के बाद मामला खत्म हो गया। कितने numbers, कितनी पावर आई, 40 प्लस 20, 60, 70, 78 आया, यानी कि 2 टू द पावर 78 आएगा। मैक्सिमम पावर 2 की 78 होगी। क्या ये बात क्लियर है? ठीक है। अगर इसकी बजाय लिखा होता क्वेश्चन में, ऐसा भी हो सकता था क्वेश्चन हमसे कहता कि 8 की पावर m इंटू एन है और 8 की मैक्सिमम पावर कितनी हो सकती है। तो हमेशा याद रखना है कि अगर 8 की पावर m इंटू एन है तो 8 की पावर तुम डायरेक्टली 80 बाई 8 करके नहीं निकालोगे, उसके लिए तुम्हें 8 को प्राइम फैक्टर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है, अभाज्य संख्या के में कन्वर्ट करना पड़ेगा। 8 को हम लिख सकते हैं 2 की पावर थ्री एम, 2 की पावर थ्री एम लिख सकते हैं, ठीक है। और फिर हमें पता है 2 की पावर आ रही है 78, तो 78 और हमें निकालनी 8 की पावर, ये तो 2 की पावर 78 आ गया टोटल। 2 क्यूब की पावर 26 होगा, यानी कि 8 की पावर मैक्सिमम आएगी 26। तो यहाँ पे आंसर हमारा हो जाएगा 26। क्या ये बात समझ में आती है? क्लियर है? और अगर तुम्हें ये लॉजिक समझ में आया, ये क्वेश्चन समझ में आया, तो फिर अब एक क्वेश्चन मैं तुम्हें देता हूँ जो तुम कमेंट में आंसर करना कि अगर हमारा लेट अस से 75 factorial है और दिया है 5 to the power m into n, तो मैक्सिमम वैल्यू ऑफ एम क्या होगी, मैक्सिमम वैल्यू ऑफ एम क्या होगी, ठीक है। तो ये कमेंट में आंसर करना। अगला क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the smallest number greater than 1000 that when divided by any one of the number 6, 9, 12, 15, 18 leaves a remainder of 3। हजार से बड़ी सबसे छोटी संख्या कौन सी होगी जिसे जब 6, 9, 12, 15, 18 से किसी भी एक संख्या से विभाजित करोगे तो शेष हमारा, शेषफल हमारा 3 बचे। ऐसी सबसे छोटी संख्या जो कि 1000 से बड़ी होगी वो कौन सी होने वाली है? सबसे पहला काम, ऐसी कोई भी संख्या हमारी कौन सी आएगी, आ, 6, 9, 12, 15, 18, अगर हम इनका एलसीएम लें तो एलसीएम वो संख्या होगी, वो सबसे छोटी संख्या होगी, लोएस्ट लीस्ट कॉमन मल्टीपल होगा जो इन सबसे विभाजित होगा और विभाजित करने पे हमें रिमाइंडर या शेषफल शून्य देगा, जीरो देगा, ठीक है। तो एलसीएम क्या आने वाला है, 6, 9, 12, 15 और 18 का एलसीएम क्या आने वाला है, 90 आएगा।
हाँ नाइन्टी मल्टीपल आएगा, नाइनटीन का लीस्ट कॉमन मल्टीपल होगा, यानी कि नाइन्टी आ जाएगा, ट्वेल्व नहीं डिवाइड हो रहा है तो नाइनटी इंटू टू कर देंगे, वन एटी आ जाएगा। ठीक है, तो एलसीएम हमारा आ गया इन सारी की सारी संख्याओं का वन एट जीरो, वन एटी आ गया। लेकिन हमें चाहिए कि रिमाइंडर थ्री आए। अगर थ्री रिमाइंडर चाहिए तो वन एटी में थ्री ऐड कर दो, यानी कि वन एटी थ्री ऐसी सबसे छोटी संख्या होगी जो कि जब सिक्स, नाइन, ट्वेल्व, फिफ्टीन और एटीन से डिवाइड की जाएगी तो रिमाइंडर हमें थ्री मिलेगा। लेकिन क्वेश्चन पूछ रहा है वन थाउजेंड से बड़ी भी होनी चाहिए, वन एटी थ्री तो वन थाउजेंड से बड़ा नहीं है, छोटा है। तो क्या करेंगे हम, वन एट्टी मल्टीप्लाइड बाई टू करो, थ्री सिक्सटी करो, ठीक है, थ्री सिक्सटी में थ्री जोड़ते हैं, थ्री सिक्सटी थ्री भी ऐसा नंबर आएगा, बट अगेन ये भी तो वन थाउजेंड से छोटा है, यानी कि वन एट्टी में मल्टीप्लाई करना है हमें किसी नंबर से और फिर थ्री ऐड करना है, और ये संख्या हमारी वन थाउजेंड से जस्ट बड़ी आनी चाहिए, जस्ट बड़ी आनी चाहिए। अगर हम वन एटी में फाइव मल्टीप्लाई करते हैं तो नाइन हंड्रेड आता है, अगेन नाइन हंड्रेड प्लस थ्री तो छोटा आएगा वन थाउजेंड से। बट अगर सिक्स मल्टीप्लाई कर देते हैं, एन इक्वल टू सिक्स मल्टीप्लाई करते हैं, सिक्स इंटू वन एटी आ जाएगा वन जीरो एट जीरो, और फिर थ्री ऐड कर दोगे तो नंबर आ जाएगा वन जीरो एट थ्री। तो वन जीरो एट थ्री ऐसी सबसे छोटी संख्या होगी जो कि रिमाइंडर हमारा थ्री का देने वाली है, ऑप्शन सी आंसर आ जाएगा। क्या ये बात क्लियर है? ठीक है, दूसरी चीज समझने वाली बात यह, जब भी हमें ऐसे numbers गिवन है सिक्स, नाइन, ट्वेल्व, फिफ्टीन, एटीन और इस तरह के ऑप्शंस गिवन है, तो एक बार सोच के बताओ कि हमारा एक नंबर है नाइन, नाइन और रिमाइंडर चाहिए थ्री। अगर थ्री रिमाइंडर आ रहा है तो पहले ही सारी संख्याओं में थ्री तुम घटा दो, सब्ट्रैक्ट कर दो। अगर थ्री घटा दोगे तो संख्याएं बचेंगी one zero six zero, one zero seven zero, one zero eight zero और वन वन एट जीरो। अब चेक करो सबसे छोटी संख्या और कैसी कौन सी है जो कि नाइन से डिविजिबल है, यानी कि नाइन का मल्टीपल है, और नाइन का डिविजिबिलिटी क्या होता है, सम ऑफ डिजिट्स नाइन से डिविजिबल होना चाहिए। पहले ये तो चेक करो, हो सकता है उससे ही काम बन जाए। ठीक है, पहले वाले में सेवन आ रहा है सम ऑफ डिजिट्स, तब तो पक्का नहीं है आंसर। दूसरे में आ रहा है एट, नहीं है आंसर। तीसरे में आ रहा है नाइन, ये हो सकती है आंसर क्योंकि छोटी संख्या भी है। ठीक है, और फिर वन वन एट जीरो में आ रहा है टेन, अगेन ये नहीं है आंसर, यानी कि सिर्फ और सिर्फ एक ही ऐसी संख्या है जो कि नाइन से डिविजिबल हो रही है, तो डेफिनेटली वन जीरो एट थ्री हमारा आंसर होगा। कुछ भी इतना करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो क्या ये बात समझ पाए हो कि कई बार तुम्हारा क्वेश्चन सिर्फ इतना काम करने से भी सॉल्व हो जाएगा, और जितना कम करने से सॉल्व हो एग्जाम में क्वेश्चन उतना ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि जितनी ज़्यादा कैलकुलेशन करोगे उतना ज़्यादा इस बात की संभावना बनेगी कि तुम कहीं ना कहीं कैलकुलेशन में गलती करो, कोई एरर करो या फंस जाओ, अटक जाओ। ठीक है, तो जितना स्मार्टली तुम क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओ उतना अच्छी बात है। क्या समझ पा रहे हो? ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Next is what is the remainder when 91 into ninety two into ninety three into ninety four into ninety five till 99, इसको मल्टीप्लाई किया और इसको डिवाइड कर रहे हैं वन टू सिक्स वन से। इस पूरे के पूरे multiplication को जब वन टू सिक्स वन से विभाजित करते हैं तो शेषफल हमारा क्या आएगा। सबसे पहले वन टू सिक्स वन को ऑब्जर्व करने की कोशिश करते हैं कि ये संख्या क्या है हमारी वन टू सिक्स वन। क्या हम इसको फैक्टराइज कर सकते हैं। जब भी कभी फैक्टराइज करना है तो हमें प्राइम नंबर से देखो, टू से तो ऑब्वियसली डिविजिबल नहीं है, थ्री से डिविजिबल भी नहीं है, सम ऑफ डिजिट्स नहीं आ रहा है, फाइव से होना नहीं है, सेवन से हो सकता है क्या, सेवन से करेंगे फिफ्टी सिक्स नहीं, सेवन से भी नहीं हो रहा है, इलेवन से भी नहीं हो रहा है, इलेवन से भी नहीं हो रहा है, थर्टीन से हो सकता है क्या, thirteen one one seven ninety one, हाँ थर्टीन से डिवाइड हो रहा है, तो this number is thirteen into nine seven, thirteen into ninety seven, ये संख्या है हमारी थर्टीन इंटू नाइन्टी सेवन। और हम मल्टीप्लाई किससे कर रहे हैं, इस पूरे नंबर से। अब देखो नाइन्टी सेवन तो इसमें आ रहा है और थर्टीन इंटू सेवन, नाइन्टी वन हमारा थर्टीन का मल्टीपल है, तो क्या हम लिख सकते हैं इस पूरी की पूरी संख्या को नाइन्टी वन हो जाएगा हमारा क्या, थर्टीन इंटू सेवन, फिर आएगा नाइन्टी टू, फिर आएगा नाइन्टी थ्री, फिर ninety four, ninety five, ninety six, ninety seven, ninety eight और नाइन्टी नाइन। और इसको हम डिवाइड करने वाले हैं थर्टीन इंटू नाइन्टी सेवन से। थर्टीन से थर्टीन जाएगा, नाइन्टी सेवन से नाइन्टी सेवन जाएगा, तो जब पूरा का पूरा संख्या कटी गई तो अब क्या है, रिमाइंडर क्या बचेगा, जीरो बचेगा, पूरा डिवाइड हो जाएगा, पूरा डिवाइड हो जाएगा। तो ये वन टू सिक्स वन का मल्टीपल ही है, तो रिमाइंडर हमारा ऐसे केस में क्या आएगा, रिमाइंडर आएगा जीरो, जीरो आएगा, ऑप्शन डी। क्या ये बात समझ पा रहे हो? ठीक है, हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी जीरो, यानी कि कंप्लीटली डिवाइड हो रहा है तो रिमाइंडर कुछ आना ही नहीं है। क्लियर? ओके, सो ये सारे के सारे क्वेश्चंस थे हमारे जो CSAT 2022 एग्जामिनेशन में आए। आ, एक कुछ क्वेश्चंस मैंने प्रीवियस सेशन में डिस्कस किए थे, कुछ क्वेश्चंस इसमें डिस्कस किए जो number system से है, ऑलमोस्ट सेवन या एट क्वेश्चंस हो गए, ठीक है। और एक दो क्वेश्चंस और हैं जिनको सेपरेटली डिस्कस करेंगे, अच्छे सवाल हैं तो उनको भी प्रॉपर्ली डिस्कस करेंगे। तो देख सकते हो कि कितना ज़्यादा वेटेज है number system से, कितने ज़्यादा क्वेश्चंस आ रहे हैं। तो number system एक ऐसा टॉपिक है जिसको बिल्कुल भी स्किप करके नहीं जाना है, अच्छे से समझ के जाना है, क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करके जाना है, और इस पर और एडिशनल क्वेश्चंस को हम और सेपरेट सेशंस में जरूर लेंगे ताकि तुम्हारा ये जो टॉपिक है अच्छे से स्ट्रॉन्ग हो जाए। तुम्हारा जो भी एग्जाम में क्वेश्चन आएगा number system से तुम डेफिनेटली सॉल्व करके आओ, अच्छे से सॉल्व करके आओ, ठीक है। अगर सेशन पसंद आए तो उसको लाइक जरूर करना है, अगर अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर करना है। तुम्हारा कोई खुद का क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, कोई डाउट है तो साथ में मुझे टेलीग्राम पे तुम मैसेज कर सकते हो कि ये क्वेश्चन है सर, इसको कैसे सॉल्व करेंगे। I will try to resolve that as well. उस पर भी एक सेशन बना सकते हैं या डायरेक्टली अगर ईजी क्वेश्चन होगा तो सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। That is all for this session, bye bye, take care.